Hello everyone, welcome to Manju's kitchen. Idli के बहुत सारे वेरिएशंस हैं, आप अनलिमिटेड तरीके से इसे बना सकते हैं और ये एक ऐसी डिश है जिसे आप बच्चों की टिफ़िन में, ऑफिस में आप पैक करके ले जा सकते हैं। ब्रेकफास्ट, डिनर, लंच, किसी भी टाइम किसी भी दिन आप इसे प्लान कर सकते हैं और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो आज की मेरी रेसिपी में है jumbo size stuffed masala idli. आइए देखते हैं इसके लिए हमें क्या तैयारी करनी है।
सेम बैटर से बनाएंगे दो अलग शेप में Jumbo size stuffed idli, बहुत ही सॉफ्ट और खाने में लाजवाब है। तो चलिए ingredients देख लेते हैं। ये मैंने महीन रवा लिया है, मैं ले रही हूँ वन वन फोर्थ कप रवा और अब हम इसमें ऐड करेंगे छाछ, यानी कि Buttermilk का मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ। पहले मैं यहाँ पर वन कप Buttermilk डाल रही हूँ। सूजी वैसे भी काफ़ी पानी एब्जॉर्ब करती है तो बाकी का हम बाद में डालते हैं। ऐड करेंगे वन टीस्पून के करीब बारीक कटी हुई हरी मिर्च और हरा धनिया बिल्कुल बारीक काट करके मैंने लिया है। Salt ऐड कर लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और अब हम इस बैटर को मिक्स कर लेते हैं, अच्छे से मिलाएंगे और अब ऐड करेंगे छाछ एक कप और। तो अभी तक हमने ऐड किया है दो कप छाछ। कंसिस्टेंसी हमने बैटर की थोड़ी सी गाढ़ी ही रखनी है, अभी भी ये थोड़ा सा हमें ड्राई लग रहा है तो वन फोर्थ कप और अब हम छाछ डाल रहे हैं। तो टोटल हमने डाल लिया है two cup and one fourth cup. मिला लेंगे और इसे हम दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। स्टफिंग हम अब रेडी करेंगे। ingredients हमारा तैयार हैं। कढ़ाई गरम हो चुकी है। अब हम इसमें दो टेबलस्पून के करीब Oil डाल रहे हैं और डालेंगे हम जीरा हाफ टी स्पून। इसे थोड़ा सा चटकने देंगे और ऐड करेंगे हम हाफ टी स्पून बारीक कटा हुआ अदरक। थोड़ा भून लेंगे और डालेंगे हाफ टी स्पून हरी मिर्च और हम ऐड करेंगे बॉयल mash potato. ये दो medium size का मैंने पोटैटो लिया हुआ है। आलू हमारा अच्छे से मैश हो जाना चाहिए। अब हम डाल रहे हैं हाफ कप हरा मटर। मैंने यहाँ फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो fresh मटर भी यूज़ कर सकते हैं। मिला लेंगे हम अच्छे से। मटर को हम दो से तीन मिनट तक पका लेंगे।
सॉफ्ट हो जाने तक हम इन्हें पका लेंगे। और अब हम ऐड करेंगे सॉल्ट टेस्ट के हिसाब से। साथ ही ऐड करेंगे हमारे dry masala. Kashmiri red chilli powder का इस्तेमाल कर रही हूँ half teaspoon, turmeric powder half teaspoon, dhania powder 1 teaspoon, Aamchoor powder half teaspoon, jeera powder half teaspoon मैंने लिया है। अब इनको हम मिला लेंगे, अच्छे से सब्जियों में मिक्स कर लेंगे मसाले को। ये देखिए कलर बदलने लगा है। कश्मीरी लाल मिर्च से बहुत ही अच्छा मिक्सचर का कलर आ गया है। स्टफिंग रेडी है। अब दो मिनट और हम ढक के पकाएंगे और गैस बंद कर देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसमें धनिया ऐड करेंगे। और अब हम इसके छोटे-छोटे गोले बना करके टिक्की शेप में इसे हम तैयार कर लेंगे। इडली हम कटोरी में स्टीम करेंगे तो टिक्कियों का साइज़ उसी हिसाब से हम रखेंगे। आप अपनी कटोरी के साइज़ के हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए हमने टिक्कियों को बना करके अब तैयार कर लिया है। अब चलते हैं बैटर की तरफ, चेक कर लेते हैं। बैटर हमारा अच्छे से फूल गया है। थोड़ा सा और पानी डाल करके इसे हम ढीला करेंगे, दो से तीन टेबलस्पून। हमने कंसिस्टेंसी ऐसी ही रखनी है। और अब हम डालेंगे Baking soda हाफ टी स्पून और इसे डाल करके हम बैटर को खूब अच्छे से मिला लेंगे ताकि बैटर फ्लफ़ी हो जाए और इडली हमारी बहुत ही सॉफ्ट बन करके तैयार हो। तो ये भी हमारा तैयार है। और कटोरियाँ देखिए मैंने इस साइज़ की ली है। तो अब इन कटोरियों को हम ग्रीस कर देते हैं। सारी कटोरियों को ग्रीस करके रख लेंगे। अब हम बैटर डालेंगे कटोरी में, एक ही चम्मच पहले बैटर डालेंगे। हम बैटर इसी तरह से डाल लेंगे, ये देखिए। और अब हम डालेंगे टिक्की जो हमने तैयार करके रखी हुई है। एक एक टिक्की सब कटोरियों में हम रख देंगे और फिर ऊपर से हम बैटर डालेंगे एक चम्मच भर के। इससे ज़्यादा हम नहीं डालेंगे, नहीं तो इडली जो है फूल करके पूरी ऊपर तक आ जाएगी। तो एक ही चम्मच डालें। और देखिए सब कटोरियों में मैंने बैटर डाल लिया है और हमारी कटोरियाँ अब तैयार हो चुकी हैं। इन्हें हम थोड़ा सा टैप कर लेते हैं जिससे कि बैटर कटोरियों में एडजस्ट हो जाए। स्टीमर हमारा ऑलरेडी गर्म हो चुका है। मैं स्टीमर का इस्तेमाल कर रही हूँ और कढ़ाई में भी बताऊंगी कि इडली को कैसे स्टीम कर सकते हैं। एक खाने में तीन कटोरी रख रही हूँ, ज़्यादा ओवरक्राउडेड नहीं करेंगे। और इसी तरह से दूसरे खाने में भी तीन कटोरी रख देंगे और 20 से 25 मिनट तक हम लो टू मीडियम फ्लेम पर इडली को स्टीम होने देंगे।
और अब हम इसे ढक देते हैं। अब ये देखिए, कढ़ाई में मैंने इडली स्टीम होने के लिए रखा है। बड़ी सी कढ़ाई ली है, इसमें नीचे स्टैंड लगा दिया है और एक कटोरी के करीब पानी डाल करके कटोरियों में मैंने इडली डाल के स्टीम करने के लिए 20 मिनट पहले ही रख दिया है। चेक कर लेते हैं, इडली हमारी पक चुकी है। गैस को बंद कर देते हैं और स्टीमर में भी चेक कर लेते हैं नाइफ डाल करके। ये देखिए, इडली हमारी बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है। स्टीमर का भी गैस बंद कर देंगे और बाहर निकाल देंगे कटोरियों को। ठंडा हो जाने के बाद ही हम इसे डिमोल्ड करेंगे। तीन से चार मिनट तक आप इसे ठंडा कर लें और चाकू की मदद से किनारों को थोड़ा सा ढीला कर लें और इस तरह से आप कटोरियों से इडली को बाहर निकाल लें। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से इडली हमारी स्टीम हुई है और अब हम इन्हें भी डिमोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए, इडली बहुत ही सॉफ्ट बनी है दो तरह के शेप में, बहुत ही फूली और मुलायम है। इसे आप नाश्ते में या फिर लंच व डिनर पर बनाएं। सेंटर से अब मैं इसे कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। आप इसे हरी चटनी, पीनट या कोकोनट चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं या फिर रसम या सांभर के साथ भी इसे आप खा सकते हैं। आप भी बनाइए और बताइए कमेंट करके कि कैसी बनी है। मिलते हैं एक नई रेसिपी पर। Take care and bye bye.